मेरा नाम डॉक्टर दीपक एड़ेकर है मैं मनोविकार सेख्षरोग सम्मोहन और वेशनमुक्तित अग्ये हूँ इंडिया में महाराष्ट में अकोला सिटी में में प्रैक्टिस करता हूँ हमारे दो हस्पिटल है मनोरोगन जहां बित र्यलेट ईउस रिस्वHealth रोन के समेथ हम लोगण को भरती करते है और दुसरा मानोरोगन बिर्ती क्रते है अँग मैं आज आपको बताने माला हूँ कि हमारे पास में कुछ बीमारी के लोग आते हैं जिनको हम बोलते हैं is bipolar disorder या bipolar disorder मतलब मूह disorder का परकार है और इसमें होता गया है कि इसमें bipolar होता है मतलब दो भी फोल होते हैं एक होता है एक बार पेश Gu Patreon über Mrs.Depression और एक बार उसको आता है मैनिय एक बार बीप्रेशन एक बार मinky या फिर depression depression expecting मेनिय मेनिय मतलब इस तरह का हो जाए तो उसको बोलते हैं Bipolar One Disorder, यहां पेशन को जैसा डिप्रेशन आता है वाई से डिप्रेशन की पूरे लक्षन होंगे, रोना आना, उदासिंता, खाने बिने की इच्छा नहीं होना, कोई काम इंट्रेस्ट नहीं होना, खुदकुशी के विचार, नीन नहीं आना, बहुत थ सकान, आराम से सब काम करना, ऐसे पूरे डिप्रेशन के निराशा के विचार और निराशा के विमारी होंगी, उसका इलाज करने के बाद में, वो दो या ती मिने में अच्छा हो सकता है, उसे भी कम दिनों में अच्छा हो सकता है, या इलाज नहीं किया तो आट नो मिने मे होगे अच्छा हो जाता है दो आप उसको मैनिया का दोरा भी आ सकता है नुनमाद या हर्षवाई का दौरा सकता है कि में निया के दौर आ जासक्त में एक य serious मेरे未डियो सभी में कहा कि के relief करना रहना बहुत ज्यादा बाते करना बहुत पंता बड़ा समय होना ऐसे मेन्य के लक्षन आते हैं और वह भी तीन-छे मेने में वह अच्छा हो जाता है तो यह बाइपोलर और टू डिसौर इसमें होता गया है कि उसको डिप्रेशन आता है डिप्रेशन में जैसा पहले बोला वैसे ही कि उदा सिंदा है नर्वसने से होपलेसने मतलब कोई जिने में अर्थ नहीं है कोई आशा नहीं दिखती है रोना आता है नीन ने बराबर खाना बराबर नहीं खुदकुशिक विचार अंना इसा पूरे डिप्रेशन के लख्षन रहते और ऑसमें बीच-बीच में उसको हैपोमैनिया होता है है इसा पूरा मैनिया नहीं है उसकी थोड़ी सी नीचे वाली स्टेज मतलब जिसमें लोगों को ऐसा लगता नहीं कि वो पेशेंट है करके उसमें वो बहुत खुछ रहेंगा घुमेंगा फिरेंगा जाना लोगों से मिलेंगा तो जो रिलेटिव से रहते हैं उनको लगता कि च और वो हैपोमेनिया भी आता है और फिर वो देरे देर निकल जाता है और यह हैपोमेनिया में भी नुकसान हो सकता है पिशेंट का या रिलेटिव का कि जिसमें उनको जैसा पैसे जादा खरचा कि यह नुकसान हो सकता है यह कोई डील कर दिया बड़ी कोई खरीद लिया ब bipolar disorder 1 bipolar disorder 2 अभी इसके साथ साथ और यह गए उसको बोलते हैं यूनी पोलार डिसार मतलब मूड डिसार्टर यूनी पोलार मूड डिसार्डर उसमें होता कि इस डिप्रेशन ही आता है मतलब सिर्फ निराशार हो गए निराशार आती है दुख के विचार दुख की भावना और सि रोना नहीं उदा सिंता रोना आना मतलब पूरे डिप्रेशन के लक्षन डिखेंगे उसको लते यूनी पोलार डिप्रेशन उसमें एक ही पोल रहता है मतलब उसमें मैंनी आनी आएंगा और उसका विलाज जैसे मैंने पहले मेरी वीडियो में बताया वैसा उसका इलाज हो जैसा कि धंड काला होंगा तो उसमें उनको थोड़ा सा डिप्रेशन आ जाएंगा नर्वसनेस उदास इंद आएंगी या धूब काला यह होंगा तो उसमें उनको जड़ा हाइपो मैनिया या मैनिक सिंटम्स ऐसे दिखेंगे तो उसको लोग थे सीजनल एफेक्टिव कभी बहुत अच्छे बाते करेंगे बहुत ज्यादा बात करेंगे घुमेंगे फिरेंगे फिरेंगे पिर आट डिस दिन पन्रह दिन के बाद में फिरो लो हो जाएंगे घुमना ने फिरना ने बैठे रहना अकेले अकेले बैठना कभी रोना ना कभी उदास इंता नकारात साइकलो थीमिया 9 रखसे चलता है तो 2 साल तक चलता है तो इसको फिर साइकलो-थायमिया 9 किल आ ज साईकल्ठ जैसे चल रहे हैं कभी ऊपर कभी नीचे कभी और कभी नीचे थुम मूर को स्टेबल रखने के लिए मूर्स से तुर मूर स्टैबिलाइजर मूर स्टेबल रखा तो ना ऊपर रहेंगा ना नीचे रहेंगा तोसे मूर स्टैबिलाइजर काफी दिन तक लेना पड़ता चाफि महनों तक लेना पड़ती है दवएए और उससे अच्छा हो सकता है यह साइकलोधायमिया या इसे मूट डिसॉडर या बुरी आदमी है यह तो ऐसे समाज में खब जाते मतलब आलम नहीं पड़ता कि इनको बिमारी है इसमें नुकसान समाज का होता है फैमिली का होता है उनका खुद का होता है तो इसके लिए लोगों को जागरूप करने के लिए यह मेरा वीडियो काफी लोगों तक शेयर करो आपके वाट्साइप गूर्प के ओपर आपके फिस्बूक के ओपर शेयर करो क्या हमारा मिशन जो है वह है एडिक्शन फ्री इंड एल्गयको त्वेगरू, थिए प्धिक्स